Hello friends, welcome to my channel. सबसे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो, लाइक शेयर करो वीडियोस को और बेल आइकॉन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे मेरे अच्छे अच्छे वीडियोस आपको सबसे पहले देखने को मिलेंगे। तो मैं आज आपको उड़द दाल के पापड़ कैसे बनाते हैं बिना papd masale के वो बताऊंगी। तो उसके लिए आपको सामग्री भी मैं आपको यहाँ पे दूंगी। ये पापड़ आपके सफ़ेद क्यों नहीं आते, वो रेड हो जाते हैं, तो वीडियो को प्लीज़ ध्यान से देखिएगा। मैं आपको एक किलो आटे की सामग्री बताऊंगी। तो सबसे पहले आपको एक किलो उड़द दाल का आटा लगेगा, 50 ग्राम सोडा और 50 ग्राम नमक लगेगा, 5 ग्राम हींग पाउडर लगेगी और 10 ग्राम काले मिरे मोटे पीसे हुए लेने हैं, 50 ग्राम हरी मिर्च लगेगी पीसी हुई, इसको भी आपको मोटा ही पीसना है। 100 ग्राम लहसुन पिसा हुआ, इसको भी आपको मोटा ही पीसना है और 4 चम्मच पोहा खाने वाले आपको तेल लगेगा। तो सबसे पहले आप एक पतीले में आटा लीजिए, उसमें जो सामग्री बताई है वो डाल दीजिए और 2 चम्मच आपको तेल डालना है और आटे को गूंदना है थोड़ा पानी डालकर, और आटे को सख्त बनाइए, ज़्यादा पानी मत डालिएगा। आपको इसे अच्छे से मसलना और कूटना होगा। जितना आप इसे अच्छे से मसलिएगा और कूटिएगा आपके पापड़ और अच्छे और सफ़ेद होंगे। मुलायम आटा बनने के बाद उसको छोटे टुकड़े बनाकर गोल पापड़ बेलिए, सुखाइए। इसे थोड़ा गीला ही रहने देना है और ज़्यादा सुखाइएगा मत, नहीं तो ये टूटने लगते हैं। बीच-बीच में डब्बे को खुली हवा में रख दीजिएगा। ऐसा करने से आपके पापड़ साल भर अच्छे रहते हैं। तो कई बार आपके पापड़ रेड हो जाते हैं तो उसमें कम से कम पानी डालना है आपको और ज़्यादा से ज़्यादा मसलना और कूटना है आटे को। ज़्यादा देर तक गूंदे हुए आटे को मत रखिएगा, इससे पापड़ रेड हो जाते हैं। और जितना वक्त आप इसे रहने देंगी वो रेड होते हैं। तो आप अगर इसके मशीन में से करके लाओगे तो वो पापड़ जो है हमेशा वाइट ही रहते हैं, क्योंकि वो पा-, कम पानी और जल्दी बनते हैं मशीन में। जितना देर आप रखेंगी गूंदे हुए आटे को, वो उसमें जो सोडा होता है वो पापड़ को रेड बना देता है, तो आपके पापड़ रेड हो जाते हैं। तो ये ध्यान रखिए चीज़ें सभी। और कुछ और दिक्कत हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। अगर मेरा वीडियो पसंद आया हो तो please like share and subscribe my channel.